केदार, तुम्हें पता है कि आज हमें क्या पढ़ाया जाने वाला है? अरे ये तो गुरुजी के आने पर ही पता चलेगा। वैसे तुम बहुत खुश लग रहे हो, क्या बात है? आज गुरुजी कुछ ऐसा पढ़ाने वाले हैं जिसके बारे में हमने सिर्फ सुना है अब तक, कामसूत्र। अरे धीरे बोलो विजय, क्या बात कर रहे हो? कैसी बात कर रहे हो? क्या गुरुजी हमें कामसूत्र पढ़ाएंगे? तुम्हें पता भी है इसका क्या मतलब होता है? अरे मैंने खुद अपने कानों से सुना है, आज सुबह गुरुजी बाकी आचार्यों से यही कह रहे थे। आज मैं तुम सबको जो पढ़ाने वाला हूं वो तुम सबके लिए एक नया अनुभव होने वाला है। वो विषय है कामसूत्र। हाँ हाँ गुरुजी, हम तो कब से इसी विषय का इंतजार ही तो कर रहे थे। मैं तुम सबसे जानना चाहता हूं कि तुम आखिर कामसूत्र के बारे में क्या जानते हो या समझते हो। गुरुजी, अभी तो हमारा विवाह भी नहीं हुआ है, हमें क्या पता कामसूत्र के बारे में। और क्या मैं ये जान सकता हूं कि कामसूत्र का विवाह से क्या संबंध है? मेरा मतलब है कामसूत्र का मतलब सिर्फ लड़का लड़की के मिलन से होता है या कुछ और भी होता है? मेरे मन में एक सवाल है गुरुजी, जैसा कि आप कह रहे हैं कि हमें कामसूत्र के बारे में जो लगता है सिर्फ वही नहीं है, तो उसके बारे में बात करने से भी लोग क्यों कतराते हैं? इसे सिर्फ शारीरिक संबंध से जुड़े हुए किताब के तौर पर क्यों जानते हैं? सिर्फ हम ही नहीं, बहुत लोग हैं या शायद हर कोई हमारी तरह ही सोचता है। तुम्हारा सवाल बिल्कुल ठीक है केदार, और इसकी वजह है जानकारी का अभाव। मैं तुम्हें बताता हूं कामदेव और कामसूत्र वास्तव में है क्या। तो क्या कामदेव और कामसूत्र दोनों अलग हैं? मेरा मतलब है कि कामदेव ने जो चीजें बताई होंगी वही कामसूत्र हुआ ना? नहीं नहीं, कामदेव देवता है। कामदेव को मुख्य देवताओं की तरह ही पूजा जाता है। कामदेव को भगवान विष्णु व कृष्ण के बेटे प्रद्युम्न का रूप मानते हैं। ऐसा माना जाता है कि भगवान ब्रह्मा ने संसार को आगे बढ़ाने के लिए कामदेव को बनाया था। कामदेव को प्रेम का प्रतीक मानकर भी पूजा जाता है। यदि कामदेव न होंगे तो दुनिया आगे ही नहीं बढ़ेगी। कामदेव का रूप सुंदर, जवान और आकर्षक है। कामदेव की पत्नी का नाम रति है। कामदेव बहुत शक्तिशाली भी हैं और अगर वे चाहें तो किसी का भी मन एक पल में बदल सकते हैं। वही तो मैं पूछ रहा हूं, कामदेव जो काम के देवता माने जाते हैं, मतलब प्रेम के देवता, उन्होंने ही प्रेम से जुड़ी कुछ बातें कही होंगी जो ग्रंथ बन गए। नहीं, पहली बात, कामसूत्र अपने आप में कोई संपूर्ण ग्रंथ है ही नहीं। दरअसल कामसूत्र ऋषि वात्सायन ने लिखी है, लेकिन इसकी शुरुआत स्वयं ब्रह्मा से ही हुई थी। इसे लोग जितना जानते हैं उनके हिसाब से ये ग्रंथ हजारों साल पहले रचा गया हो सकता है। मजेदार बात यह है कि कामसूत्र कोई असल ग्रंथ नहीं है, बल्कि ब्रह्मा जी ने धर्म, अर्थ और काम के व्यवस्था के लिए एक नियम बनाया था और कामसूत्र काम के नियम वाले हिस्से का जग जाहिर रूप है। इस संविधान में एक लाख अध्याय थे जो हर किसी के समझ से परे था। इसीलिए ऋषि वात्सायन ने इसका इस्तेमाल करके कामसूत्र नाम के ग्रंथ की रचना की, जिसमें सिर्फ स्त्री पुरुष के मिलन की ही बातें नहीं हैं, बल्कि मनुष्य के जीवन की चौसठ कलाओं का वर्णन भी हमें इसमें मिलता है। इसमें नाच, गाना, खाना पकाना हर चीज शामिल है। क्या तुम सब जानते हो कि कामसूत्र दरअसल ब्रह्मा के संविधान का वो भाग है जिसे ग्रंथ का रूप दिया गया? अगर भगवान ब्रह्मा कामसूत्र जैसे ग्रंथ को अपने संविधान के माध्यम से बना सकते हैं तो कामदेव की क्या जरूरत थी गुरुजी? कामदेव की जिम्मेदारी भी भगवान ब्रह्मा खुद ही उठा लेते। विजय, मजाक हर जगह ठीक नहीं है। यहां हमें आज तक जो कामसूत्र को लेकर गलतफहमियां थी, गुरुजी उन्हें दूर करने की कोशिश कर रहे हैं और उनकी बातें हमें सीरियसली और ध्यान से सुननी चाहिए। तुम्हारा कहना गलत नहीं है विजय, लेकिन तुमने अपनी बात को सही तरीके से नहीं कही है। दरअसल भगवान ब्रह्मा ने कामदेव की जिम्मेदारी उठाई तो जरूर है, लेकिन भगवान ब्रह्मा संसार के जिम्मेदारियों के लिए अलग-अलग देवताओं को अलग-अलग ऋषि मुनियों का निर्माण किया करते हैं। कामदेव भी काम और प्रेम की जिम्मेदारियों के लिए बनाए गए एक देवता हैं। इसका मतलब कामदेव बाकी देवताओं की तरह हमेशा से नहीं थे। मेरे कहने का मतलब है कि उन्हें ब्रह्मा जी ने जन्म दिया था, वो बाद में देवता बने। यही मतलब हुआ ना गुरुदेव? हाँ, दरअसल भगवान ब्रह्मा ने जब संसार को बनाया तब उसमें रहने के लिए, उस संसार को आगे बढ़ाने के लिए न कोई था और न ही कोई उसमें अपनी भूमिका निभा रहा था। इस बात से भगवान ब्रह्मा बहुत चिंतित थे। वो अक्सर संसार के विस्तार के लिए ध्यानमग्न होकर इसका समाधान ढूंढा करते थे कि आखिर क्या किया जाए कि उनके बनाए सृष्टि का विकास होता रहे। ऐसे में पौराणिक कथाओं के अनुसार एक समय ब्रह्मा जी प्रजा वृद्धि की कामना में ध्यानमग्न थे। उसी समय उनके अंश से तेजस्वी पुत्र काम उत्पन्न हुए और उन्होंने ब्रह्मा जी से पूछा, मेरे लिए क्या आज्ञा है? तब ब्रह्मा जी बोले कि मैंने सृष्टि उत्पन्न करने के लिए प्रजापतियों को उत्पन्न किया था, किंतु वे सृष्टि रचना में समर्थ नहीं हुए, इसलिए मैं तुम्हें इस कार्य को करने की आज्ञा देता हूं। संसार को आगे बढ़ाने के लिए, परस्पर प्रेम और संबंधों के लिए मैंने तुम्हें बनाया है।
ये सुन कामदेव बिना कोई जवाब दिए वहां से चले गए। ब्रह्मा जी को लगा कि ये कामदेव का घमंड है और उन्होंने उनकी आज्ञा का पालन नहीं करने का साहस किया। इसलिए ब्रह्मा जी क्रोधित हुए और उन्होंने काम को श्राप दे दिया कि तुमने मेरी आज्ञा नहीं मानी, तुम्हें जिस जिम्मेदारी के लिए उत्पन्न किया गया उस जिम्मेदारी से तुम भाग रहे हो, इसलिए तुम्हारा इस संसार में कोई कार्य नहीं है, तुम व्यर्थ हो, इसलिए तुम्हारा नाश हो जाएगा। अपने खुद के बनाए हुए अपने ही पुत्र को ब्रह्मा जी ने श्राप दे दिया। लेकिन जब कामदेव को नाश होने का श्राप मिल गया तो उन्हें खत्म हो जाना चाहिए था ना, लेकिन वो तो बहुत ज्यादा प्रसिद्ध हो गए। ऐसा क्यों? देवताओं के श्राप के पीछे भी कोई ना कोई योजना अवश्य होती थी। कामदेव को अपनी भूल का आभास हुआ, वो भयभीत हो गए और हाथ जोड़कर ब्रह्मा जी के समक्ष क्षमा मांगने लगे, साथ ही अपने लिए स्थान की भी याचना करने लगे। कामदेव की विनती से ब्रह्मा जी प्रसन्न हुए और उन्होंने कहा, मैं तुम्हें रहने के लिए बारह स्थान देता हूं। स्त्रियों की बातें, केश, राशि, जंघा, वक्ष, नाभि, जंघमूल, होठ, कोयल की कूक, चांद की चांदनी, बारिश का मौसम, चैत्र और वैशाख महीना। ये सारी बातें कहकर ब्रह्मा जी ने कामदेव को पुष्प का धनुष और पांच बाण देकर विदा किया। ब्रह्मा जी से मिले वरदान की सहायता से कामदेव तीनों लोकों का भ्रमण करने लगे और भूत, पिशाच, गंधर्व और यक्ष सभी को काम ने अपने वश में कर लिया। ये तो बहुत रोचक कहानी है गुरुजी। काम को साधारण मनुष्य जिस नजरिए से देखता है उसमें और आप जो कथा बता रहे हैं उसमें बहुत अंतर है। लेकिन गुरुजी, जो कामदेव सभी को अपने काम से सम्मोहित कर लेते थे, तो क्या वो खुद काम वासना से दूर थे? जैसे कि कामसूत्र के लेखक ऋषि वात्सायन के बारे में आपने कहा कि वो ब्रह्मचारी थे, फिर भी उन्होंने कामसूत्र लिखा। कहने का मतलब यह है कि काम के बारे में जानकारी रखना ये नहीं दर्शाता कि वो खुद भी काम वासना में लिप्त हो। तो क्या कामदेव भी काम वासना से दूर थे? उनके ऊपर काम वासना या प्रेम का कोई प्रभाव नहीं था? ऐसा बिल्कुल नहीं था। कामदेव की देवी रति से शादी हुई थी। देवी रति कामदेव के समान ही प्रेम की देवी थी और सौंदर्य की प्रतिमा थी। शादी के बाद कामदेव रथ पर सवार होकर मछली का ध्वज लगाकर अपनी पत्नी रति के साथ संसार के सभी प्राणियों को अपने वश में करने बढ़े। क्या बात है केदार, क्या तुम्हें कुछ समझ में नहीं आया? मुझसे दोबारा पूछ सकते हो? ऐसी बात नहीं है गुरुजी, आपने जो कुछ भी कहा वो बहुत साफ था, पर जैसा कि आपने बताया, ब्रह्मा जी ने कामदेव को रहने के लिए जितनी जगह दी वो सभी सुंदरता से जुड़े हुए हैं। तो मैं ये सोच रहा हूं कि जो देवता सिर्फ सुंदर जगह पर ही वास करता है, जिनका संबंध काम से है, उनका रूप कैसा होगा?
मैं यही सोच रहा हूं कि वो खुद कितने सुंदर हो सकते हैं। <laughs> माफ करना, मैं तुम्हारा मजाक नहीं उड़ा रहा हूं, लेकिन जिस तरीके से तुमने कामदेव के रूप के बारे में पूछा है, ऐसा लग रहा है जैसे कोई लड़की अपने सपनों के राजकुमार के बारे में कोई कल्पना कर रही हो। ऐसा नहीं है विजय, केदार का सोचना बिल्कुल सही है। मनुष्य में जितने भी सुंदर युवक या युवतियां हैं, जिन्हें हम अप्सराओं से तुलना करते हैं, वास्तव में उनका रूप अप्सराओं का एक प्रतिशत है या उससे भी कम। तो सोचो अप्सराएं कितनी सुंदर होंगी। अप्सराओं का रूप कामदेव की तुलना में एक प्रतिशत से भी कम है। तो सोचो कामदेव स्वयं कितने सुंदर होंगे। कामदेव को सुनहरे पंखों से युक्त एक सुंदर नवयुवक की तरह बताया गया है, जिनके हाथ में धनुष और बाण है, और उनका धनुष मिठास से भरे गन्ने का बना होता है, जिसमें शहद की रस्सी लगी है। उनके धनुष का बाण अशोक के पेड़ के महकते फूलों के अलावा सफेद, नीले कमल, चमेली और आम के पेड़ पर लगने वाले फूलों से बने होते हैं। इस धनुष की कमान स्वर विहीन होती है, यानी जब कामदेव जब कमान से तीर छोड़ते हैं तो उसकी आवाज नहीं होती है। कामदेव के पास पांच प्रकार के बाण हैं: मारण, स्तंभन, जृंभन, शोषण, उन्मादन। ये तोते के रथ पर मछली के चिन्ह वाली लाल ध्वजा लगाकर घुमा करते हैं। मैं आशा करता हूं कि तुम लोगों के मन में कामदेव के प्रति अब कोई भी जिज्ञासा शेष नहीं रही होगी। गुरुजी, कामदेव एक देवता थे, उनका उद्देश्य भी बहुत महत्वपूर्ण था, लेकिन बाकी देवताओं की तरह उनका मंदिर क्यों नहीं है? जैसे हम बाकी देवी देवताओं की पूजा करते हैं, ऐसा सम्मान कामदेव को क्यों नहीं मिला? बाकी देवी देवताओं के नाम पर त्योहार है, एक दिवस है, कामदेव के लिए कोई दिवस, कोई त्योहार क्यों नहीं है? तुम में से किसने कह दिया कि कामदेव का मंदिर नहीं है या उनके पूजा का समय नहीं है, उनका कोई त्योहार नहीं है? कामदेव के मंदिर को असम में खजुराहो के नाम से जाना जाता है। वहां की मैथुन प्रतिमाएं मध्य प्रदेश के खजुराहो की याद दिलाती है। कामदेव और उनकी पत्नी रति की कथा को आज भी ये जीवंत बना रही हैं। ये मंदिर घने जंगलों के बीच में है। ऋतु वसंत पंचमी के दिन कामदेव की पूजा की जाती है। वसंत कामदेव का मित्र है, इसलिए कामदेव का धनुष फूलों का बना हुआ है। कामदेव के बाण ही नहीं, उनकी क्लिंग मंत्र भी विपरीत लिंग के व्यक्ति को आकर्षित करता है। कामदेव के इस मंत्र का नित्य दिन जाप करने से न सिर्फ आपका साथी आपके प्रति शारीरिक रूप से आकर्षित होता है, बल्कि आपकी प्रशंसा करने के साथ-साथ वो आपको अपनी प्राथमिकता भी बना लेगा।
कहा जाता है कि प्राचीन काल में वेश्याएं और नर्तकियां भी इस मंत्र का जाप करती थीं, क्योंकि वे अपने प्रशंसकों के आकर्षण को खोना नहीं चाहती थीं। ऐसा माना जाता है कि इस मंत्र का लगातार जाप करते रहने की वजह से उनका आकर्षण, सौंदर्य और कांति बरकरार रहती थी। गुरुजी, इन सभी बातों का मतलब यही हुआ ना कि कामदेव केवल वासना के देवता हैं। कामदेव की वजह से स्त्री पुरुष के बीच संबंध बनते हैं और सृष्टि आगे बढ़ती है और मानव की वृद्धि होती है। नहीं केदार, कामदेव को सिर्फ वासना के देवता की दृष्टि से नहीं देखा जा सकता। व्यक्ति के जीवन में ऐसे कई अवसर आते हैं जब उन्हें कामदेव की जरूरत पड़ती है। किसी रूठे हुए को मनाना हो या किसी को अपने नियंत्रण में लाना हो, जरूरी नहीं कि वो पति पत्नी हो या प्रेमी प्रेमिका हो या किसी वासना से घिरा हुआ हो, कोई भी हो सकता है जिसे व्यक्ति अपने काबू में लाना चाहता हो, तब कामदेव की वशीकरण जैसे उपाय की सहायता ली जा सकती है। कामदेव तंत्र विद्या में भी बहुत जागृत देवता माने जाते हैं, जिनकी सहायता से ही ज्यादातर वशीकरण जैसी क्रिया संपन्न की जाती है। मुझे आशा है कि आप लोगों के मन में कामदेव को लेकर जो भी धारणाएं थीं वो सब मैंने सही से समझा दिया है। अब आप बहुत अच्छे से ये जानते हैं कि कामदेव सिर्फ काम और प्रेम के देवता ही नहीं, बल्कि संसार के वृद्धि में उनका सबसे अहम योगदान है। कामदेव की सहायता के बिना ब्रह्मा इस सृष्टि का निर्माण ही नहीं कर पाते और न ही मनुष्य का, न ही किसी भी जीव जंतु का विस्तार हो पाता। जी गुरुजी, हम इस चीज को समझ चुके हैं और साथ ही इस बात को भी समझ चुके हैं कि ब्रह्मा से मिले श्राप की वजह से ही कामदेव संसार के सबसे सुंदर चीजों के स्वामी बने। अगर उन्हें श्राप नहीं मिलता तो वो संसार के बाकी चीजों में भी अपना योगदान दे पाते, लेकिन श्राप के कारण ही उन्हें ये मौका मिला जिससे उनका अधिकार सुंदरता पर बन गया। लेकिन तुम नहीं समझ पाए कि ब्रह्मा ने उन्हें जो श्राप दिया था वो व्यर्थ नहीं गया। ब्रह्मा के दिए श्राप से कामदेव संसार के समस्त सुंदरताओं के स्वामी तो बने रहे, लेकिन उनका नाश होना भी निश्चित था, जिसे कोई बदल नहीं सकता था। लेकिन अब क्यों उनका नाश होता गुरुजी? कामदेव ने तो ब्रह्मदेव का काम आसान कर दिया। उन्होंने समस्त संसार में अपने काम की तीर चलाकर सबको अपने वश में कर लिया और संसार की वृद्धि होने लगी। लेकिन इसका अर्थ यह तो नहीं था ना कि ब्रह्मा का श्राप असफल हो जाता। वो श्राप पूरा हुआ और कामदेव का अस्तित्व मिट गया। ऐसा कैसे हो सकता है गुरुजी? अगर कामदेव का अस्तित्व ही खत्म हो गया तो जो दुनिया में काम वासना है वो किसकी वजह से है? कामदेव का वो स्वरूप नष्ट हुआ जिसे ब्रह्मा ने बनाया, लेकिन कामदेव का पुनर्जन्म हुआ। मैं तुम सबको विस्तार से बताता हूं, तब तुम्हारा यह सवाल और मन की शंका दूर होगी। लेकिन उससे पहले तुम मेरे एक सवाल का जवाब दो।
क्या तुम लोगों को दक्ष और दक्ष प्रजापति की पुत्री सती और भगवान शिव का संबंध पता है? कैसे सती ने अपने ही पिता के यज्ञ में आत्मदाह किया था? जी गुरुजी, ये कहानी तो बहुत प्रचलित है और इसे बच्चा बच्चा जानता है। बिल्कुल सही। कामदेव के नष्ट होने से लेकर उनके पुनर्जन्म की कथा भी इसी से जुड़ी हुई है। दरअसल जब दक्ष प्रजापति ने भगवान शिव और अपनी पुत्री सती को छोड़कर सारे देवी देवताओं को अपने यज्ञ में आमंत्रित किया तो देवी सती अपने पति महादेव का यह तिरस्कार सहन नहीं कर पाई और यज्ञ वेदी में कूदकर आत्मदाह कर लिया। जब ये बात भगवान शिव को पता चलती है तो वो अपने तांडव से पूरी सृष्टि में हाहाकार मचा देते हैं। इससे व्याकुल सारे देवता भगवान शिव को समझाने कैलाश पहुंचते हैं। भगवान शिव देवताओं के समझाने पर शांत तो हो जाते हैं, लेकिन परम शांति के लिए गंगा तमसा के पवित्र संगम पर आकर समाधि में लीन हो जाते हैं। मां सती के मृत्यु के बाद भगवान शिव समस्त संसार को त्याग देते हैं। उनके बैरागी होने से संसार सही से नहीं चल पाता। दूसरी तरफ पार्वती के रूप में सती का पुनर्जन्म होता है। इस बार भी पार्वती भगवान शिव से विवाह करने की इच्छा जताती है, लेकिन शिव के मन में प्रेम और काम भाव नहीं था। वो पूर्ण रूप से बैरागी हो चुके थे। दूसरी ओर राक्षस राज तारकासुर के अत्याचारों से सारा संसार आहत हो रहा था। तारकासुर ने ब्रह्मा जी की तपस्या करके यह वरदान प्राप्त किया था कि शिव का पुत्र ही उसका वध कर सके, लेकिन शिव तो अनंत तपस्या में लीन थे। देवराज इंद्र ने कामदेव और रति को शिव की तपस्या भंग करने के लिए भेजा। कामदेव ने अपने काम बाणों और देवी रति ने अपने नृत्य से ऐसा वातावरण बनाया जिससे समस्त संसार काम के अधीन हो गया। इसके बाद अपनी पत्नी रति के साथ कामदेव भगवान शिव के भीतर छुपा हुआ काम भाव जगाने के लिए जुट जाते हैं। कामदेव अपने अनेक प्रयत्नों के द्वारा महादेव को ध्यान से जगाने की कोशिश करते हैं, जिसमें अप्सराओं के नाच गान शामिल हैं, पर महादेव भोलेनाथ के आगे ये सब प्रयास असफल हो जाते हैं। अंत में कामदेव भोलेनाथ को जगाने के लिए आम के पेड़ के पीछे छिपाकर शिवजी पर पुष्पबाण चलाते हैं। पुष्प बाण सीधे जाकर महादेव के हृदय में लगता है और उनकी समाधि टूट जाती है। अपनी समाधि टूट जाने से भगवान शिव बहुत ही ज्यादा क्रोधित होते हैं और आम के पेड़ के पीछे छुपे हुए कामदेव को अपनी त्रिनेत्र से जलाकर भस्म कर देते हैं। अपने पति की मृत्यु से रति बदहवास हो जाती है। कामदेव के राख को रति अपने शरीर पर मलकर विलाप करने लगती है और भगवान शिव से न्याय की मांग भी करती है। रति कामदेव को पुनः जीवित करने की विनती करती है। तो क्या उन्हें जीवन दान मिल गया? अगर जीवन दान मिल भी गया तो उनका शरीर तो जल चुका था, फिर वो वापस से कामदेव कैसे बने होंगे? ये तुम कैसे सवाल कर रहे हो विजय?
गुरुजी ने क्या कहा था? उन्हें पुनर्जन्म मिला था, जिसका साफ मतलब यही हुआ ना कि उन्हें एक नया शरीर मिला होगा। मैं ठीक कह रहा हूं ना गुरुजी? हाँ, उन्हें पुनर्जीवित भी किया गया और पुनर्जन्म भी मिला, क्योंकि जब उन्हें पुनः जीवित किया गया तब उनके पास शरीर नहीं था, इसलिए उन्हें नए शरीर की आवश्यकता थी। जब शिवजी को यह पता चला कि ये सब देवताओं ने मिलकर शिवजी को ध्यान से जगाने के लिए किया था और इसमें कामदेव की कोई गलती नहीं थी, तब शिवजी ने उन्हें जीवन दान दे दिया था। लेकिन कामदेव बगैर देह के थे। शिवजी ने रति से कहा कि जब द्वापर के अंत में भगवान कृष्ण संसार का उद्धार करने के लिए पृथ्वी पर जन्म लेंगे, तब कामदेव उनके पुत्र के रूप में जन्म लेंगे, तब उन्हें शरीर प्राप्त होगा। लेकिन अभी जब उनका पुनर्जन्म नहीं हुआ है और न ही उनके पास शरीर है, आज से कामदेव को अनंग नाम से जाना जाएगा। ये लोगों के हृदय में निवास करेंगे। फिर महादेव ने देवी रति से कहा कि अब तुम पृथ्वी पर जाओ, माया देवी के रूप में पृथ्वी पर निवास करो और कामदेव की प्रतीक्षा करो। इसीलिए रति शंबरासुर के घर माया देवी के नाम से दासी का कार्य करने लगी। समय आने पर देवी रुक्मणी ने श्री कृष्ण के एक पुत्र को जन्म दिया। उसका नाम प्रद्युम्न रखा गया। प्रद्युम्न अभी सात दिन का ही था कि शंबरासुर को पता चल गया कि उसका वध करने वाला कृष्ण का पुत्र जन्म ले चुका है। इसलिए शंबरासुर उसे मारने के लिए द्वारिका में आया। जब उसने प्रद्युम्न को सेविका गृह में देखा तो वो उस पर मोहित हो गया। दानव शंबरासुर ने प्रद्युम्न बालक का अपहरण करके उसे समुद्र में डाल दिया, जहां उसे एक मछली ने निगल लिया और मछली के माध्यम से प्रद्युम्न शंबरासुर के महल में पहुंच गया। सर्वव्यापी कृष्ण से ये बात छिपी न रह सकी, परंतु भविष्य को देखकर श्री कृष्ण ने इस घटना का उल्लेख किसी से नहीं किया। वहां माया देवी ने उस बालक को जन्म दिया और प्रेम पूर्वक उसके साथ खेलने लगी। इस तरह से एक बार फिर से माया के रूप में देवी रति और उस बालक प्रद्युम्न के रूप में कामदेव की भेंट हुई। ये किस तरह का समय था गुरुजी, जहां पति पत्नी ही एक दूसरे को नहीं पहचान रहे थे, तो उनके पुनर्जन्म का मतलब क्या रह गया? इतना ही नहीं बल्कि पत्नी जिस पति की तलाश में पृथ्वी पर आई थी उसे ही एक बालक की तरह खिला रही थी, उसी का लालन पालन कर रही थी। प्रद्युम्न बालक था यह उसे पता नहीं था, लेकिन माया देवी को यह ज्ञात हो गया कि कामदेव ने ही उस बालक के रूप में नया जन्म लिया है। माया देवी को भगवान शिव की कई बातों का भी स्मरण आ गया। माया देवी ने उस बालक को मायावी विद्या और शस्त्र विद्या का पूर्ण ज्ञान दिया, पूर्व जन्म का स्मरण कराया। बालक प्रद्युम्न नवयुवक बन चुका था और सभी विधाओं में पारंगत हो गया था।
रति उन्हें बड़े भाव और प्रेम की दृष्टि से देखती थी। तब प्रद्युम्न बोले कि तुमने माता जैसा मेरा लालन पालन किया है, फिर तुम में ऐसा परिवर्तन क्यों देख रहा हूं? तब माया देवी प्रद्युम्न के पास गईं और प्रद्युम्न को उसके पिछले जन्म का स्मरण कराया। उसने बताया कि कैसे वो भगवान शिव की क्रोधाग्नि से भस्म हो गया था। उसने प्रद्युम्न को यह भी बताया कि वो रुक्मणी और श्री कृष्ण का पुत्र है। जब वो केवल सात दिन का था तब शंबरासुर उसका अपहरण करके ले आया था। माया देवी ने प्रद्युम्न को यह भी कहा कि वो देवी रति है, उनकी पत्नी। वो भगवान शिव की आज्ञा से पृथ्वी लोक में माया देवी के रूप में निवास कर रही हैं और कामदेव की प्रतीक्षा कर रही थी, जो कि अब जाकर पूर्ण हुआ है। शंबरासुर के वध के बाद एक बार फिर कामदेव और देवी रति का मिलन हुआ। गुरुजी, कामदेव के बारे में हमने इतना सब कुछ जाना, आपने बहुत ही रोचक चीजें बताई, लेकिन अब उनकी पत्नी के बारे में हम जानना चाहते हैं। उनकी पत्नी रति कौन थी? मेरा मतलब है उनकी पत्नी की क्या अहमियत है कामदेव की जिंदगी में और इंसान की जिंदगी में कैसी भूमिका हो सकती है देवी रति की? उनकी अहमियत से ज्यादा मैं ये जानने के लिए उत्सुक हूं कि क्या उनका प्रेम विवाह था? मतलब आपने कहा कि कामदेव प्रेम के देवता हैं, तो जाहिर है कि प्रेम के देवता तो प्रेम विवाह ही करेंगे। उनका विवाह कैसे हुआ, वो कैसे मिले देवी रति से? उनके काम में क्या देवी रति की भी कोई भूमिका है या देवी रति की अपनी कोई अलग पहचान है? दरअसल कामदेव और उनकी पत्नी देवी रति एक दूसरे से अलग, उन दोनों की भूमिका एक दूसरे के साथ भी है और इंसानियत के लिए भी है। उन दोनों की ही आराधना से अलग अलग फल पाए जाते हैं। देवी रति को ब्रह्मा के मानस पुत्र दक्ष प्रजापति की पुत्री के रूप में जाना जाता है। जब ब्रह्मा ने कामदेव को मानव जाति को आगे बढ़ाने का कार्य सौंपा, तब कामदेव ने अपने लिए पत्नी की इच्छा जताई थी और ब्रह्मा ने ये काम करने की जिम्मेदारी दक्ष प्रजापति को सौंपी। भगवान ब्रह्मा ने प्रकृति की रचना के उद्देश्य से दस प्रजापतियों की रचना की। हालांकि उन सभी में एक महत्वपूर्ण गुण का अभाव था, जिसकी वजह से प्रजापति प्रकृति यानी कि मानव जाति की रचना नहीं कर पा रहे थे। कहने का मतलब यह है कि उनमें मानव जाति को उत्पन्न करने के लिए आवश्यक यौन शक्ति नहीं थी। ब्रह्मा ने इसे महसूस और अपने मन की शक्ति का उपयोग काम नामक एक पुत्र को उत्पन्न करने के लिए किया, जो प्रेम और कामुक इच्छा का देवता बन गया। कामदेव को जब प्रकृति के सभी जीवित तत्वों में कामुक इच्छा फैलाने का काम दिया गया, उनके इच्छा रूपी बाण से दस प्रजापतियों सहित सभी जीव संतान उत्पन्न करने लगे और साथ ही उन्होंने एक महान प्रजापति दक्ष पर धनुष से वार किया। कामदेव के बाण लगने से दक्ष प्रजापति के मन में कामुक भावनाएं तेज होने लगी। वे संध्या ब्रह्मा की पुत्री के प्रति आसक्त हो गए। इस मिलन से प्रजापति पसीना पसीना हो गए, जिसकी एक बूंद से सुंदर रति का जन्म हुआ। एक स्त्री का जन्म पसीने की बूंद से हुआ, वो कैसी होगी?
एक देवता ने एक ऐसी स्त्री को स्वीकार किया, सो किया, लेकिन उस स्त्री को देवी का स्थान कैसे मिल गया और वो इतनी महत्वपूर्ण कैसे हो गई? ये हैरानी की बात नहीं लगती? नहीं विजय, दरअसल देवी रति काम और पुरुष के मिलन से जन्मी पहली संतान मानी जाती है। रति बेहद सुंदर थीं और वे कामुकता के लिए जानी जाती थीं। कामदेव ने जब रति को देखा तो वे उनके सौंदर्य को देखकर ही उन पर मोहित हो गए थे और उन्हें अपनी पत्नी के रूप में स्वीकार कर लिया। जयवीर अति सुंदर तो थी ही, साथ ही वे क्षत्रिय थीं, इसलिए घोड़े पर बैठे हुए और हाथ में तलवार लिए भी उनकी कल्पना की गई है। प्रेम, एकता और जुनून की ये देवी आनंद और भोग विलास की प्रतीक हैं। उनका विवाह दो प्यार करने वालों के मधुर मिलन को दर्शाता है। गुरुजी, जैसा कि आपने कामदेव के रूप के बारे में और उनकी बाकी चीजों के बारे में हमें बताया, उसी तरीके से देवी रति के बारे में भी बताइए ना। वो सिर्फ सुंदर तो नहीं रही होंगी, और क्योंकि वो एक देवी थीं और कामदेव की पत्नी थीं, तो ये तो साधारण सी बात है कि वो अत्यंत रूपवती होंगी। इसके अलावा उनके बारे में हम जानना चाहते हैं, जैसे उनके नाम का क्या अर्थ है। कामदेव, जिनके नाम में ही उनका कार्य उद्देश्य छुपा है, इस तरीके से देवी रति के नाम का अर्थ क्या होगा? देवी रति को किस चीज के लिए प्रमुख माना जाता है? सिर्फ काम और सुंदरता के लिए? रति का अर्थ है विश्राम, आराम, आनंद, स्नेह। प्रेम के सुख और वासना या मिलन को देवी रति के रूप में प्रतिष्ठित किया गया। देवी रति का वाहन हंस है। इनके बाएं हाथ में गन्ना और दाहिने हाथ में कमल की कली है। वो कामदेव की दिव्य पत्नी होने के लिए तो प्रसिद्ध हैं ही, साथ में प्यार, सद्भाव और दाम्पत्य आनंद में एक जोड़े का सही अवतार हैं। उनके अन्य नामों में कामकला, कामप्रिया, रागलता, रेवा कामी इत्यादि शामिल हैं। इन नामों से तो यही प्रतीत होता है गुरुजी कि रति सिर्फ कामुक क्रियाओं की ही देवी है, लेकिन एक स्त्री जो एक देवी भी है, ऐसा कैसे संभव है कि वो सिर्फ इन्हीं चीजों की देवी हो? वो एक सामान्य स्त्री की तरह या बाकी देवियों की तरह माता का गुण नहीं रखती। नहीं केदार, देवी रति को सिर्फ काम और आकर्षण के देवी के रूप में ही नहीं देखा जाता है। जैसा कि उनके नाम से भी पता चलता है, संस्कृत में रति नाम का अर्थ है प्यार का आनंद, यौन जुनून या मिलन और कामुक आनंद, जिसमें से सभी को वो व्यक्त करती हैं और वो हैं भी।
उनके अन्य नाम हम बताएँगे कि वो कौन हैं और क्या हैं, जैसे काम कला, काम का हिस्सा, काम प्रिय, काम की प्यारी, रागलता, प्रेम की शराब, प्रीति काम, रेवा कामी, काम की पत्नी, काम की पत्नी, रति प्रीति, स्वाभाविक रूप से उत्तेजित मायावती। रति स्त्री बीज का भी प्रतीक है। यह स्पष्ट है कि वो केवल कामुक इच्छा के काम आनंद के पहलू का प्रतिनिधित्व करती है। इनका बच्चे के जन्म या मातृत्व से कोई लेना देना नहीं है। कई पुराणों में उनका वर्णन एक गोरा रंग, तीखे नयन और एक ऐसी आकृति के रूप में किया गया है जो हजारों अप्सराओं के बराबर है। रति प्रेम और जुनून की देवी हैं। हिंदू विचारों में वो प्यार, कामुक इच्छा, वासना और यौन सुख का प्रतिनिधित्व करती हैं। गुरुजी, देवी रति का आपने इतना सुंदर वर्णन किया है, उनकी सुंदरता के बारे में इतना सब कुछ बताया है, लेकिन देवी रति की सुंदरता का प्रमाण कहाँ से मिला? हम मानते हैं कि कामदेव ने उनसे विवाह किया, उन पर आकर्षित हुए तो वो सुंदर रही होंगी, लेकिन वो सभी अप्सराओं से भी ज्यादा सुंदर थी, ये कैसे पता चलता है? उनकी सुंदरता और कामुकता को पौराणिक कथाओं के माध्यम से बताया गया है, जहां उन्हें एक ऐसी युवती के रूप में दर्शाया गया है जिसमें प्रेम के देवता कामदेव को मंत्रमुग्ध करने की शक्ति है। रति की सुंदरता का अनुमान और उसकी चंचलता का अनुमान तुम इसी से लगा सकते हो कि शिव पुराण में लिखा है कि देवी रति के सुंदर शरीर को देखकर कामदेव का नियंत्रण स्वयं से पूर्णता हट गया था। इतना ही नहीं, कामदेव को स्वयं उनके प्रेम बाणों ने भेद दिया था। पुराण में उसके मुस्कान से भरे होने, शुभांगी के नाम से गोरा रंग, उसकी आंखों, चेहरे, बालों, पैरों का वर्णन किया गया है। जांघें और उसकी चमकती त्वचा जिसने कामा को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। अप्सराओं के विपरीत रति अकेले या कामदेव के सहयोग से काम करती हैं। वो एक समय में कई पुरुषों को भी फुसला सकती थी। वो कामदेव के साथ पूजा का भी आनंद लेती हैं। रति न केवल कामदेव की पत्नी है, बल्कि एक निरंतर साथी और उसकी सहायक है, जो यौन भावनाओं को जगाती है। मंदिर की मूर्तियां और कला में कामदेव को आमतौर पर रति के साथ ही चिन्हित किया गया है। गुरुजी, देवी रति की पूजा अर्चना भी जहां तक मुझे लगता है कामदेव की तरह काम क्रिया के लिए ही किया जाता होगा, या इनके अलावा और भी कोई वजह है? जीवन में प्रेम सबसे महत्वपूर्ण है और देवी रति सिर्फ काम और कामुक क्रियाओं की ही नहीं, बल्कि स्वच्छ प्रेम से संबंध भी रखती हैं। हर संबंध प्रेम से ही जन्म लेता है। देवी रति काम वासना के लिए नहीं, बल्कि किसी को भी अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए सक्षम है, जैसा कि मैंने पहले भी बताया है। लेकिन आमतौर पर रति साधना पारिवारिक जीवन को खुशहाल बनाने के लिए किया जाता है। कई बार ऐसा होता है कि वैवाहिक जीवन में उथल-पुथल आने लगता है, या पति पत्नी के बीच कोई तीसरा प्रवेश करता है, तब ऐसी परिस्थिति में रति साधना अनिवार्य है। रति साधना में वो ताकत है कि वो अपने दुश्मन को भी अपनी तरफ आकर्षित कर सकता है। रति साधना मुख्य तौर पर आकर्षण और सौंदर्य प्रदान करता है, जिससे कि सामने वाले को आप कामुक बनने पर मजबूर कर देते हैं। धीरे धीरे ये आपकी आंखों में, आपके व्यक्तित्व में आकर्षण लाता है, जिससे कि कोई भी व्यक्ति आपकी तरफ बिना आकर्षित हुए नहीं रह सकता। रति साधना विशेषतया स्त्रियों के लिए है, लेकिन इसे पुरुष भी कर सकते हैं। जिस तरीके से कामदेव और रति दोनों ही काम और आकर्षण के देवता हैं, देवी रति स्त्रियों के पक्ष को मजबूत करती हैं। एपिसोड फाइव। अब आप लोगों को मैं इस विषय के सबसे जरूरी भाग को बताने जा रहा हूं, जो काम और काम के वास्तविक आनंद के बारे में समझने में मदद करेगा। काम आनंद क्या है गुरुजी? जय, कैसा सवाल पूछते हो केदार, ये तो किसी को भी पता होगा। काम आनंद स्त्री पुरुष के संबंधों को कहते हैं। मैंने सही कहा ना गुरुजी? नहीं विजय, आनंद का अर्थ सिर्फ स्त्री पुरुष के शारीरिक आकर्षण या संबंध नहीं है। इसके अलावा और है ही क्या काम से जुड़े संबंध में? तभी तो इसके विषय में चर्चा करना पाप तक समझा जाता है। हमारे धर्म में क्या यह सही है? हमारे आसपास और समाज में कम ही लोग ऐसे हैं जो सहवास यानी स्त्री पुरुष के शारीरिक विषय में खुलकर बातें करते हैं। लेकिन क्या तुम में से किसी ने कभी सोचा है कि यदि हिंदू धर्म सहवास का विरोधी होता या इसे गलत नजरिए से देखता, तो क्या हिंदू धर्म के मूल सिद्धांत धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष में काम को शामिल किया जाता? सोचो, क्या खजुराहो के मंदिर बनते या फिर आचार्य वात्सायन कामसूत्र जैसे ग्रंथों की रचना करते? अगर नहीं तो आज हम क्यों सहवास जैसे महत्वपूर्ण विषय पर बात करने से डरते हैं? हिंदू प्राचीन नियमों के अनुसार सहवास से वंश वृद्धि, मित्रता, सुख, मानसिक रूप से परिपक्वता, दीर्घायु, शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य सुख की प्राप्ति हासिल की जा सकती है। अगर ये इतना जरूरी और आनंद है तो इतनी गोपनीयता क्यों? आज की युवा पीढ़ी सिर्फ आनंद के लिए एक दूसरे से संबंध स्थापित करते हैं, जबकि वो ये नहीं जानते कि आनंद सिर्फ मनोरंजन का माध्यम है। पति और पत्नी के बीच सहवास रिश्तों को मजबूत बनाए रखने का एक आधार होता है, बशर्ते कि उसमें प्रेम हो, काम वासना नहीं। इसलिए ये जरूरी हो जाता है कि आज की युवा पीढ़ी को सहवास के प्राचीन नियमों के बारे में जानना चाहिए, ताकि उनके रिश्ते आपस में अधिक मजबूत हो सके और उन्हें एक संस्कारवान संतान की प्राप्ति हो सके।
आज मैं तुम्हें हिंदू धर्मशास्त्रों में सहवास के वे कौन से नियम हैं जिन्हें जानकर लाभ उठाया जा सकता है और दाम्पत्य सुख को और अधिक बढ़ाया जा सकता है, इसके संबंध में फैले गलत धारणा को दूर करता हूं। जैसे कि मैंने बताया कि हिंदू धर्म के मूल सिद्धांत धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष हैं। इसमें पहला लक्ष्य काम है। इसे सीधे शब्दों में कहें तो काम आनंद है और ये मन और भौतिक शरीर की इच्छाओं को काबू करता है। ये जुनून और भावना के लिए मानवीय इच्छा है। दूसरे शब्दों में प्रेम करना ठीक है, आकर्षण और इच्छा का अनुभव करना ठीक है। वास्तव में हिंदुओं के प्रेम के देवता का नाम वास्तव में काम है। काम या आनंद एक लक्ष्य है, लेकिन जीवन का एकमात्र लक्ष्य ही नहीं है। इस बात को हर कोई नहीं समझ पाता है। आध्यात्मिक रूप से परिपक्व इंसान ये महसूस करेगा कि यह जीवन का अंत नहीं है। प्रयास करने के लिए और भी बहुत कुछ है। काम एक सीढ़ी की तरह है जो हमें हमारे अगले लक्ष्य तक ले जाता है, अगले लक्ष्य तक ले आता है। जैसा कि हमने अभी तक समझा, कामदेव को काम और प्रेम के लिए प्रकट किया गया था और अभी जैसा कि आपने बताया, इससे तो यही समझ में आया कि कामदेव का संबंध काम के अलावा व्यक्तिगत संबंध से भी हो सकता है। बिल्कुल ठीक कहा तुमने केदार। भारतीय संस्कृति में काम को अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है, जो कि सहवास से ऊपर व्यक्तिगत संबंध को भी दिखाता है। यही कारण है कि विष्णु शिव के अतिरिक्त काम के देवता कामदेव को भी यहां पूजनीय माना गया है। पुरातन ग्रंथों में कामदेव की महिमा से असंख्य पन्ने भरे पड़े हैं और वर्तमान में भी प्रेम प्राप्ति और प्रेम प्रेमिका के संबंध को मधुरमय बनाने तथा पति पत्नी के दाम्पत्य संबंध को प्रेममयी बनाए रखने के लिए कामदेव के पूजन की प्रथा है। पुरातन काल से ही भारत में काम को निकृष्ट नहीं मानकर दैवी रूप प्रदान कर उसे कामदेव के रूप में मान्यता दी गई है। यदि काम इतना विकृत होता तो, तो भगवान शिव अपनी क्रोधाग्नि में काम को भस्म करने के बाद उसे अनंग रूप में पुनः क्यों जीवित करते? इसका अर्थ यह है कि काम का साहचर्य उत्सव मनाने योग्य है। जब तक वो मर्यादा में रहता है उसे भगवान की विभूति माना जाता है, लेकिन जब और जैसे ही वो मर्यादा छोड़ देता है तो आत्मघाती बन जाता है। शिव का तीसरा नेत्र उसे भस्म कर देता है। भगवान शिव द्वारा किया गया काम संहार मनुष्य को यही शिक्षा देता है, समझाता है। गुरुजी, काम की अति बुरी भी है, यही मतलब हुआ ना? हाँ, और काम क्रिया में लीन हुए बिना कामदेव की भूमिका भी अलग है। कामदेव रति की पूजा अर्चना से पति पत्नी के बीच कभी कोई मतभेद नहीं होता और दोनों के बीच उत्तम शारीरिक संबंध पैदा होते हैं, जो कि एक खुशहाल दाम्पत्य जीवन के लिए अति आवश्यक भी है।
मान्यता अनुसार कामदेव की पत्नी के पूजन व उनका ध्यान किए गए ओम ऐंग ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे मंत्र के लगातार 21 दिनों तक एक माला अर्थात 108 बार जप से पति पत्नी के बीच की समस्त प्रकार की दूरियाँ व नोक-झोंक समाप्त हो जाती हैं और दोनों में नजदीकियाँ बढ़ जाती हैं। कामदेव देवी रति और काम क्रिया का जितना वर्णन अभी सुना और उनके पूजा पाठ का जो भी जिक्र हुआ उसे सुनकर हमें हैरानी हो रही है। कैसी हैरानी? यही कि हमने कभी सार्वजनिक तौर पर इस तरह के किसी भी अनुष्ठान या पूजा के बारे में नहीं सुना, कामदेव के भूमिका के बारे में नहीं जाना। वेदों, उपनिषदों, पुराणों में काम के लिए सहज का एक भाव पाया जाता है। संपूर्ण पुरातन भारतीय साहित्य काम की सत्ता को स्वीकार करता है और जीवन में काम की महत्वपूर्ण भूमिका को मानकर जीवन जीने की सलाह देता है। पुरातन ग्रंथों के अध्ययन से इस सत्य का पता चलता है कि प्राचीन काल में वसंत पंचमी का दिन बसंतोत्सव के रूप में मनाया जाता था। इस दिन स्त्रियाँ अपने पति की पूजा कामदेव के रूप में करती थीं। बसंत पंचमी के दिन ही कामदेव और रति ने पहली बार मानव हृदय में प्रेम एवं आकर्षण का संचार किया था और तभी से ये दिन वसंतोत्सव तथा मदनोत्सव के रूप में मनाया जाने लगा। आनंद उल्लास के इस उत्सव को मदनोत्सव, वसंतोत्सव, कामदेवोत्सव, कौमुदी महोत्सव और शरदोत्सव और शरदोत्सव जैसे नामों से पुरातन साहित्य में लिखा गया है और इसमें काम और रति की पूजा का विधान है। कालिदास इसे ऋतु उत्सव भी कहते हैं। मदनोत्सव का अधिष्ठाता कामदेव को भारतीय शास्त्रों में प्रेम और काम का देवता माना गया है। कामदेव को भारतीय सभ्यता संस्कृति में एक महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है तथा उन्हें भारतीय पुरातन ग्रंथों में प्रेम का देवता माना गया है और अत्यंत प्राचीन काल से भारत में कामदेव की पूजा अर्चना भी होती है। गुरुजी, काम को करके इंसान का क्या भला है? जिस तरीके से पूजा पाठ करने से, धार्मिक अनुष्ठान करने से मोक्ष मिलता है, मुक्ति मिलती है, मनुष्य को संतुष्टि मिलती है, उसी तरीके से क्या काम को करने से भी मोक्ष या संतुष्टि पाई जा सकती है? अगर ये इतना जरूरी होता है जीवन का, तो इससे फायदा होना चाहिए। बिल्कुल, काम अपने आप में संतुष्टि का ही तो भाव है। मैंने तुम्हें काम के विषय में जो कुछ भी बताया उसे तुम्हें इतना तो समझ में आया होगा कि काम को करने से एक सुख प्राप्त होता है, वही सुख संतुष्टि कहलाती है। काम को करने से मोक्ष का अनुभव भी होता है। तुम्हें साधारण शब्दों में समझाऊं, तो वो इस तरीके से होगा, कोणार्क, पुरी, खजुराहो, इन मंदिरों की दीवारों पर मैथुन मूर्तियाँ हैं। इन मूर्तियों का संदेश है कि संसार मैथुनमय है। संसार में मनमथ भाव की प्रधानता है। ये आनंद देती है। हिंदू धर्म में काम को देवता ही बना दिया गया है। धर्म के अनुसार काम करते हुए अर्थोपार्जन और कामोपभोग के बाद मोक्ष प्राप्ति के लिए प्रयत्नशील होने की अवस्था आती है। प्राचीन हिंदू परंपरा के कई ग्रंथों में भी काम के प्रति अनेक प्रकार के तथ्यों के दर्शन होते हैं। एपिसोड सिक्स। गुरुजी, आपने कहा था कि किताब शुरू करने से पहले आप हमें इस किताब के संबंध में सभी जानकारी दे देंगे ताकि हमें समझने में आसानी हो। मैंने तुम्हें सभी प्रकार की जानकारी दे दी है। अब ऐसी कोई जानकारी शेष नहीं है जो बिना इस किताब के दी जा सके, इसलिए अब आगे बढ़ते हैं। लेकिन आपने ऋषि वात्सायन के बारे में तो बताया ही नहीं, जिन्होंने इस ग्रंथ को लिखा है, और न ही ये बताया कि क्या सोचकर उन्होंने ग्रंथ लिखा होगा। आपने कहा था वो एक ब्रह्मचारी हैं, तो एक ब्रह्मचारी इस तरह की किताब को लिखे, उनके पास इतनी समझ कहाँ से आई? इस विषय को लेकर उन्होंने इतनी बारीकी से कैसे समझा होगा? कामसूत्र केवल काम और वासना से संबंधित पुस्तक नहीं है, इसमें जीवन के अलग-अलग पहलुओं के बारे में भी दर्शाया गया है। गुरुजी, ये हैरानी की बात है, है ना कि कामसूत्र जिसे हर कोई इसके नाम से ही काम से संबंधित समझता है, भोग विलास से संबंधित पुस्तक समझता है, वो जिंदगी के बाकी चीजों को कैसे दर्शा सकता है? और जीवन ने सही सवाल किया और विजय ने सही सवाल किया। ऋषि वात्सायन तो एक ब्रह्मचारी थे, उन्हें इतना ज्ञान कहाँ से प्राप्त मिला? उन्हें इतना ज्ञान कहाँ से मिला? हमें सबसे ज्यादा उत्सुकता इसी बात को लेकर है। हाँ, क्योंकि हम सब भी अभी तक ब्रह्मचारी हैं, तो हमें इस बारे में कोई ज्ञान नहीं था। अभी आपने जितना बताया है सिर्फ वही ज्ञान है। तो हम जानना चाहेंगे कि आखिर एक ब्रह्मचारी इस चीजों का ज्ञान कहाँ से प्राप्त कर सकता है? <laughs> महान रचनाकार वात्सायन ब्रह्मचारी तथा एक संन्यासी थे। इसके बावजूद भी उन्हें कामुक विषय की गहन समझ थी, क्योंकि किसी भी चीज के ज्ञान के लिए उससे संबंधित अध्ययन करना पड़ता है। अब ऋषि वात्सायन के मामले में ये ऐसा विषय था जिसमें अध्ययन का मतलब ये समझा जाएगा कि उन्होंने इस चीज को पहले खुद किया, उसके बाद समझा। लेकिन ऐसा नहीं है। वास्तव में ऐसा कहा जाता है कि वात्सायन ने कामसूत्र वैश्यालयों में जाकर देखी, वैश्यालयों में जाकर देखी गई मुद्राओं और नगर वधुओं और वैश्याओं के अनुभवों को लिखा। कामुकता के विषय को उन्होंने कई नए और खूबसूरत आयाम दिए हैं। बताया जाता है कि बनारस में लंबा वक्त बिताने वाले वात्सायन ऋषि बहुत ज्ञानी, दार्शनिक और चारों वेदों के ज्ञाता थे।
लेकिन एक ब्रह्मचारी इतना भी क्या इस विषय को लेकर उत्सुक हो गया और इतनी रुचि आ गई कि इस पर ग्रंथ ही लिख लिया और इतनी रुचि आ गई कि इस पर ग्रंथ ही लिख दिया। लिखने के पीछे का क्या तात्पर्य रहा होगा? इनका मानना था कि कामुकता के विषय पर खुलकर चर्चा होनी चाहिए। वो कहते थे कि इनकी अनदेखी नहीं की जानी चाहिए। इसी उद्देश्य से ही उन्होंने इस किताब की रचना की। उन्होंने अपनी किताब के ज़रिए इस बात को सुनिश्चित करने की कोशिश की कि लोग इस संबंध में बेहतर जानकारी हासिल कर सकें। वास्तव में अगर कामसूत्र को सकारात्मक रूप से देखा जाए तो, तो ये बेहद ही आनंददायक विषयों का संग्रह ग्रंथ है। गुरुजी, इसमें जीवन के और किन पहलुओं के बारे में जानकारी है जिसे समझा जा सकता है? अच्छी तरह से जीने की कला, प्रेम की प्रकृति, एक जीवन साथी की खोज, एक के प्रेम जीवन को बनाए रखना और अन्य पहलुओं को मानव जीवन के आनंद उन्मुख संकायों से संबंधित है। महर्षि के कामसूत्र ने न केवल दाम्पत्य जीवन का श्रृंगार किया है, वरन कला, शिल्पकला एवं साहित्य को भी स्पंदित किया है। राजस्थान की दुर्लभ यौन चित्रकारी तथा खजुराहो, कोणार्क आदि की जीवंत शिल्पकला भी कामसूत्र से ही प्रेरित है। गीत गोविंदम के गायक जयदेव ने अपनी लघु पुस्तिका रति मंजरी में कामसूत्र का सार संक्षेप प्रस्तुत कर अपने काव्य कौशल का अद्भुत परिचय दिया है। रचना की दृष्टि से कामसूत्र कौटिल्य के अर्थशास्त्र के समान है। दोनों की शैली समान ही है, सूत्रात्मक। रचना के काल में भले ही अंतर है, अर्थशास्त्र मौर्य काल का और कामसूत्र गुप्त काल का है। वात्सायन ने कामसूत्र में मुख्यतया धर्म, अर्थ और काम की व्याख्या की है। उन्होंने धर्म, अर्थ, काम को नमस्कार करते हुए ग्रंथारंभ किया है। धर्म, अर्थ और काम को त्रयी कहा जाता है। वात्सायन का कहना है कि धर्म परमार्थ का संपादन करता है, इसलिए धर्म का बोध कराने वाले शास्त्र का होना आवश्यक है। अर्थ सिद्धि के लिए तरह तरह के उपाय करने पड़ते हैं, इसलिए इन उपायों को बताने वाले अर्थशास्त्र की आवश्यकता पड़ती है और काम के वश में न हो जाए, इसके लिए स्त्री और पुरुष को उस काम के वश में या कहें पराधीनता से बचने के लिए कामशास्त्र के अध्ययन की आवश्यकता पड़ती है। हैरानी की बात है गुरुजी कि इन चीजों को समझने के लिए भी किसी पुस्तक की जरूरत है। इंसान को काम, क्रोध, लोभ, मोह, ये तो हर इंसान के भीतर पाया जाता है गुरुजी। तो इसके लिए किसी खास पुस्तक को पढ़ना, उससे चीजों को सीखना, ये समय को व्यर्थ करने जैसा नहीं है। मेरे कहने का मतलब यही है कि कामसूत्र की किताब में कुल मिलाकर लिखी तो काम से जुड़ी गई बातें ही हैं। मानता हूँ कि वो समाज को आगे बढ़ाने के लिए किया जाता है और सामाजिक दृष्टिकोण से कुछ चीजें होंगी, लेकिन मुद्दा तो वही है ना।
नहीं विजय, वात्सायन का दावा है कि यह शास्त्र पति पत्नी के धार्मिक सामाजिक नियम संयम का शिक्षक है। जो दंपति शास्त्र के अनुसार दाम्पत्य जीवन व्यतीत करेंगे, उनका जीवन काम दृष्टि से सदा सर्वदा सुखी रहेगा। पति पत्नी आजीवन एक दूसरे से संतुष्ट रहेंगे। उनके जीवन में एक पत्नी व्रत या पति व्रत को भंग करने की चेष्टा या भावना कभी पैदा नहीं हो सकती। आचार्य का कहना है कि जिस प्रकार धर्म और अर्थ के लिए शास्त्र की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार काम के लिए भी शास्त्र की आवश्यकता होने से काम सूत्र की रचना की गई है। गुरुजी, गलत धारणाएं भी तो फैली हुई हैं, जिस वजह से लोग इसे गलत समझते हैं। विजय का कहना भी तो गलत नहीं है। मानता हूं कि इसके पीछे गलत धारणा बनाई गई है, इसका वास्तविकता कुछ और हो सकता है, लेकिन लोग तो यही मानते हैं ना कि कामसूत्र में केवल विभिन्न प्रकार के यौन आसन का वर्णन है। नहीं केदार, ऐसा नहीं है। इसीलिए तो मैं तुम लोगों को इस विषय के बारे में जानकारी से बता रहा हूं, ताकि भविष्य में तुम लोगों के मन में इस विषय को लेकर कुछ गलत धारणा ना रहे, ना ही इस ग्रंथ को लेकर। और तुम भी लोगों को बता सको कि जो धारणाएं हैं लोगों के मन में वो गलत है। कामसूत्र सात भागों में विभक्त है, जिसमें से यौन मिलन में संबंधित भाग केवल एक है। यह संपूर्ण ग्रंथ का केवल 20% ही है, जिसमें उनहत्तर यौन आसनों का वर्णन है। इस ग्रंथ का अधिकांश भाग काम के दर्शन के बारे में है। काम की उत्पत्ति कैसे होती है, कामेच्छा कैसे जागृत रहती है, काम क्यों और कैसे अच्छा या बुरा हो सकता है। कामसूत्र इतना पुराना है क्या? अब भी ये असरदार होगा इस समय के लोगों में? बिल्कुल। कामसूत्र दो ढाई हजार वर्ष पहले रचा गया था, लेकिन इसमें दिया ज्ञान आज भी उतना ही उपयोगी है। इसका कारण यह है कि भले ही समाज ने बहुत उन्नति कर ली है, किंतु मनुष्य अब भी एक दूसरे से मिलते जुलते हैं, विवाह करते हैं तथा मनुष्य के यौन व्यवहार अब भी वही हैं जो हजारों वर्ष पहले थे। तो गुरुजी, कुल मिलाकर जाने तो कामसूत्र में आखिर क्या लिखा गया है? क्या है कामसूत्र? काम न केवल यौन आनंद है, बल्कि काम के अंतर्गत सभी इंद्रियों और भावनाओं से अनुभव किया जाने वाला आनंद निहित है। गुलाब का इत्र, अच्छी तरह से बनाया गया खाना, त्वचा पर रेशम का स्पर्श, संगीत, किसी महान गायक की वाणी, बसंत का आनंद, सभी काम के अंतर्गत आते हैं। वात्सायन का उद्देश्य स्त्री और पुरुष के बीच के संपूर्ण संबंध की व्याख्या करना था।
महर्षि वात्सायन ने इसको सात भागों में बांटा है, जिसमें कुल 36 अध्याय और 1250 श्लोक लिखे गए हैं। इनको मैं संक्षिप्त में बताता हूं। पहले भाग में जिसमें प्रेम व निकटता के बारे में बताया गया है, इसके अलावा पुरुष व महिला के लिए प्रेम का मतलब और इसको वर्गीकृत करके समझाया गया है। दूसरे भाग में यौन क्रिया के बारे में, इसमें दस अध्यायों को शामिल किया गया है, जिसमें महिला व पुरुष की यौन इच्छाओं, गले लगने के तरीकों, किस करना, नाखूनों का इस्तेमाल, दांतों से साथी के शरीर पर निशान बनाना, सहवास के दौरान महिलाओं की पीड़ा, महिलाओं के साथ किया जाने वाला विनम्र व्यवहार, सहवास को शुरू करने के तरीके व इनके अंतिम चरण के बारे में बताया गया है। तीसरे भाग में पत्नी के बारे में है। इस भाग में पांच अध्याय लिखे गए हैं, जिसमें पुरुषों को शादी से जुड़ी कुछ जरूरी सलाह दी गई है। इसके साथ ही साथ महिला को शादी के लिए तैयार करने के विषय पर भी बताया गया है। चौथे भाग में पत्नी का आचरण, इस भाग में दो अध्याय हैं। ये भाग पूरी तरह से पत्नियों के आचरण व व्यवहार को बताता है। पांचवें भाग में अन्य की पत्नियों के बारे में, इस भाग में छह अध्याय हैं। इसमें राजाओं के द्वारा अन्य लोगों की पत्नियों की ओर आकर्षित होने की बात को बताया गया है। छठे में वेश्याओं के बारे में, इस भाग में छह अध्याय हैं जो बताते हैं कि महिलाएं पैसों को पाने के लिए मर्दों के साथ किस प्रकार प्रेम करती हैं। सातवें में सम्मोहित करने के बारे में, इस भाग में दो अध्याय हैं। इनमें किसी को अपनी ओर आकर्षित करने की क्रिया के बारे में बताया गया है। काम आसन क्या है और इसका महत्व हमारे जीवन में क्या है, ये जानने के लिए सुनते रहिए कुकू एफएम। एपिसोड सेवन। गुरुजी, अब शीघ्र हमें इस किताब से इस विषय में आगे पढ़ाइए। हम बहुत उत्सुक हैं इस बारे में जानने के लिए। मुझे बहुत प्रसन्नता है कि तुम लोगों ने इस विषय को समझा और उसके वास्तविक रूप को स्वीकार किया और तुम्हारे मन की धारणाएं बदली। लेकिन अब समय समाप्त हो चुका है। अब इस पुस्तक से हम कल की कक्षा में पढ़ेंगे। तब तक के लिए अपने मन में चिंतन करो और कल मैं तुम सबसे कुछ सवाल पूछूंगा। देखता हूं तुम सब में से किसने इस विषय को कितनी गहराई से समझा है। क्या हुआ? चलो, कक्षा समाप्त हो गई। आज चलेंगे तो जरूर, लेकिन पुस्तकालय की ओर। पुस्तकालय की ओर? लेकिन पुस्तकालय की ओर? लेकिन क्यों? चल के कुछ खा लेते हैं, काफी देर हो गई है और भूख लग रही है। जब तक मैं अपने मन की और जिज्ञासाओं को शांत नहीं करूंगा, मैं तो कुछ नहीं खा पाऊंगा। गुरुजी ने मेरे मन में बहुत ही जिज्ञासा भर दी है। अब तो मुझे उस किताब को खोलकर देखना है कि आखिर उस किताब में क्या-क्या मिल सकता है। तुम्हें नहीं लगता कि अभी इस विषय में इतनी रुचि लेना सही नहीं है तुम्हारे लिए? वैसे चलो, मैं भी चलता हूं तुम्हारे साथ, क्योंकि उत्सुकता तो मेरे मन में भी है।
इसके मुताबिक काम संपूर्ण है आनंद देने के लिए। और ये क्या है? ये देखो विजय, इसमें कुछ प्रमुख यौन आसनों के बारे में लिखा गया है। अब जाहिर सी बात है कि यह किताब काम और यौन से संबंधित है, वो तो लिखा ही होगा। देखते हैं कि आखिर ऐसा कौन सा दिव्य आसन है उसको किताब में लिखने की आवश्यकता पड़ गई। कामसूत्र के अनुसार यौन क्रिया यानी सहवास का प्रत्येक व्यक्ति के जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। इसमें महिला व पुरुष न सिर्फ शारीरिक रूप से एक दूसरे से जुड़ते हैं, बल्कि वो मानसिक और आत्मिक रूप से भी एक दूसरे से संबंध स्थापित करते हैं। यौन संबंधों के दौरान भावनाओं की अहम भूमिका होती है। इसको केवल शारीरिक क्रिया मान लेना बेहद गलत है। इसमें पुरुष को अपनी संतुष्टि के साथ ही महिला की संतुष्टि का पूरा ध्यान रखना होता है। कामसूत्र के मुताबिक सेक्स ऐसे कमरे में करना चाहिए जिसमें चारों ओर हल्की सुगंध व रोशनी हो। यह माहौल आपके निजी पल को और खास बना देता है। दंपत्ति को सेक्स क्रिया से पूर्व अपनी सभी चिंताओं को भूल जाना चाहिए। इस समय महिला व पुरुष को अपने दिमाग व भावनाओं को केवल प्रेम पर एकाग्र करना चाहिए। कामसूत्र के दूसरे भाग में खासकर सहवाग के लिए जरूरी तरीकों के बारे में बताया गया है, जिसमें यौन इच्छाओं, गले मिलने के तरीके, चूमना, नाखूनों व दांतों का सेक्स में प्रयोग करना, सहवास करते समय महिलाओं को होने वाले दर्द, पुरुषों का विनम्र व्यवहार आदि के बारे में विस्तार पूर्वक बताया गया है। इसमें चौंसठ यौन आसनों को शामिल किया गया है। इन चौंसठ यौन आसनों में से सहवास के दौरान प्रयोग में लाए जाने वाले इक्कीस आसनों को श्रेष्ठ बताया है और वो हैं उत्फुल्लक, इंद्राणिक, वैशिष्टक, विजृंभितक, बाणवक, वेणुदारितक, शूलाचितक, पद्मासन, परावृतक, स्थिररत, अवलंबितक, धेनुक, कृषक, भुगन्नक भुगन्नक, जृंभितक, उत्तान संपुट, उत्पी उत्पीड़क। इनके अलावा कुछ ऐसे यौन आसन भी हैं जो सहजता से किए जाते हैं। इनके अलावे कुछ ऐसे यौन आसन भी हैं जो सहजता से किए जाते हैं। चावल के साथ तिल के बीजों का मिश्रण। कामसूत्र के इस आसन में पुरुष और महिला एक साथ बिस्तर पर लेट जाते हैं और दोनों एक दूसरे के करीब आकर गले लग जाते हैं। एक की बाजू और थाई दूसरे की बाजू और जांघों को अच्छी तरह से घेर लेती है। यह आसन बिल्कुल ऐसी लगती है जैसे चावल में मिले हुए तिल। केकड़े की स्थिति, कारकटक आसन।
इस आसन में जैसे केकड़ा अपने पांवों को पेट की तरफ सिकोड़ लेता है, ठीक वैसे ही महिला अपने पैरों को सिकोड़कर पुरुष की नाभि से अपने पंजों को सटा देती है। सेक्स के दौरान कारकटक जैसी स्थिति हो जाती है। पानी और दूध का मिश्रण। इस आसन में महिला पुरुष की ओर चेहरा करके उसकी गोद में बैठ जाती है। इस आसन में दोनों में से कोई भी तकलीफ में नहीं होता, ना ही किसी को दर्द होता है। इस आसन में दोनों ही व्यक्ति की समझ बहुत अच्छी होती है। दोनों ऐसे घुल मिल जाते हैं जैसे दूध में पानी मिल जाता है। बांस आकर आसन। इस आसन में महिला का एक पैर पुरुष के कंधे पर होता है और दूसरा जमीन पर। इससे महिला आराम से अपने पैर फैला पाती है। इससे सहज रूप से महिला और पुरुष यौन क्रिया कर सकते हैं। लता का पेड़ से लिपटना। इस आसन में महिला पुरुष से इस तरह से लिपट जाती है जैसे पेड़ से एक लता लिपटी हुई होती है और वो अपना सिर इस तरह से आगे की ओर झुका लेती है कि पुरुष उसकी किस करने की इच्छा को पूरा कर सके। इस आसन में दोनों एक दूसरे को गले लगाते हैं और खूब प्रेम करते हैं। इस आसन में दोनों एक दूसरे से बिल्कुल लिपट से जाते हैं। उच्चरत इंद्राणिक आसन। ये आसन इंद्राणिक पोजीशन की तरह ही होती है। इस सेक्स पोजीशन में महिला बैठकर अपने दोनों घुटने मोड़कर अपनी जांघों के पिछले हिस्से में चिपका लेती है। इसके बाद महिला अपनी दोनों जांघों को फैला लेती है। इस आसन के लिए महिला को काफी अभ्यास की जरूरत होती है। इन उत्तेजक आसन के अलावा और भी कई आसन हैं जिन्हें महिला और पुरुष आराम से कर सकते हैं। 21 आसन जो आमतौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं, उनमें इसके अलावा कुछ खास आसन। कितना रोमांचक लग रहा है ये सुनने में कि कोई वास्तव में इन आसन को कर पाता होगा, वास्तव में इन आसन को कर पाता होगा, क्योंकि इनके नाम से ही ये बहुत मुश्किल लग रहे हैं। इसमें लिखा है तो सही बात है, लोग इसका इस्तेमाल करते ही होंगे। तुम्हें मुश्किल लग रहा है तो इससे दंपतियों का क्या लेना देना। ये मेरे तुम्हारे जैसे अविवाहित लोग नहीं करते, और जो करते हैं उन्हें अभ्यास होता है। आगे देखते हैं कि इन आसनों के बारे में और क्या जानकारी दी गई है। इन आसनों को विशेष करके बताया गया है तो इसका लाभ क्या है और क्या कोई विशेष लाभ है? हाँ, इसके मुताबिक यौन क्रिया इंसान को शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ रखता है, लेकिन कई बार खराब जीवन शैली का असर हमारी यौन जीवन पर पड़ता है। यही कारण है कि लोग तनाव और चिंता का शिकार हो जाते हैं। कामसूत्र में महर्षि वात्सायन ने न सिर्फ आयुर्वेद बल्कि समाजशास्त्र, अर्थशास्त्र और योग से यौन क्रिया का महत्व समझाने की कोशिश की है। लेकिन ज्यादातर लोगों को सही यौन आसन का ही पता नहीं होता है। इस वजह से लोग अपनी यौन जीवन का पूरा आनंद ही नहीं ले पाते हैं। कामसूत्र में यौन की उत्तेजक और कामुक इच्छाओं को विस्तार से बताया गया है। इसमें कलात्मक तरीके से नोचना, सहवास के बेहतर तरीके, आलिंगन यानी गले लगने के तरीके और शरीर को सहलाने इत्यादि के बारे में विस्तार से चर्चा की गई है, जो लाभदायक है दाम्पत्य को खुशहाल बनाने में।
सेक्स और प्रेम को करने के तरीकों को जानने के लिए सुनते रहिए कामसूत्र कुकू एफएम पर। चुप हो जाओ, ये पुस्तकालय है, इतना जोर से हंसोगे तो बाहर निकाल दिए जाओगे और फिर ये किताब सपने में ही पढ़ पाओगे। मैं तो यही <laughs> सोच रहा हूं कि अब तक हमने इस किताब को क्यों नहीं पढ़ा था। अगर पढ़ भी लिया होता तो भी तुम इस किताब में दिए गए ज्ञान को कहां पर इस्तेमाल करते, यह बताना जरा। <laughs> सपने में। जल्दी करो, आगे देखो, आगे क्या लिखा हुआ है। हाँ हाँ रुको, ये देखो, इसमें अंग्रेजी भाषा में लिखा हुआ है फोर प्ले, लेकिन कामसूत्र की किताब में प्ले का क्या अहमियत है, इसमें क्यों लिखा है? अच्छा, फोर प्ले काम का ही पार्ट है। अपने साथी के साथ नजदीक होने के कई तरीके हैं, फोर प्ले उनमें से एक है। सेक्स विशेषज्ञों का कहना है कि फोर प्ले में आपको ये गहराई से समझने की क्षमता है कि आप कौन हैं और आप यौन रूप से क्या पसंद करते हैं। जितना अधिक आप एक दूसरे के यौन संबंधों के संपर्क में रहेंगे, आप दोनों अपनी कल्पनाओं, इच्छाओं आदि को साझा करने में उतने ही सहज होंगे। इससे तो मुझे यही समझ में आता है कि फॉर प्ले में अपने साथी के साथ बातचीत करते रहना चाहिए, जिससे कि नज़दीकियां बढ़ें और आनंद की प्राप्ति हो। क्या बात है केदार, तुम्हें तो बड़ी समझ है, तुरंत समझ गए इस शब्द का क्या मतलब है। <laughs> क्योंकि मैंने गुरुजी की बातों को बहुत ध्यान से सुना है और अभी जो इस किताब में हमने पढ़ा है ना, उसे भी बहुत ध्यान से समझा है, इसलिए मैं ये समझ पाया हूं। और यौन आसन, उसके बाद फॉर प्ले, फोर प्ले, इन दोनों को समझकर इतना पता चलता है कि इस किताब में एक एक चीज को समझाया गया है, कहां से शुरू करना है, कैसे शुरू करना है, सब कुछ। आगे पढ़ते हैं कि फोर प्ले का क्या अहमियत हो सकता है और इसके फायदे क्या हो सकते हैं और वास्तव में ये है क्या। इस किताब के मुताबिक फोर प्ले काम को आनंद तक ले जाने की पहली सीढ़ी है। फोर प्ले की मदद से दोनों पार्टनर की उत्तेजना बढ़ती है और दोनों को क्लाइमेक्स तक पहुंचकर ऑर्गेज्म हासिल करने में मदद मिलती है। पुरुष जहां सिर्फ एक बार ही ऑर्गेज्म हासिल कर सकते हैं, वहीं महिलाओं को एक से ज्यादा बार ऑर्गेज्म अनुभव हो सकता है। अच्छा, मतलब ये तरीका खासकर औरतों के लिए है, औरतों को इससे आनंद मिलता है। नहीं, इसमें लिखा है कि ये फोर प्ले का उद्देश्य यौन उत्तेजना में वृद्धि करना है, विशेष रूप से महिलाओं के लिए है तो विशेष रूप से महिलाओं के लिए है तो, लेकिन पुरुषों को भी आनंद प्राप्त होता है। ये वेजाइनल लुब्रिकेशन को बढ़ाकर शरीर को संभोग के लिए तैयार करने में मदद करता है। फोर प्ले यौन उत्तेजना और आनंद को बढ़ाता है और, और आपको ऑर्गेज्म की ओर ले जा सकता है, लेकिन ये दोनों साथी के लिए जरूरी है।
आमतौर पर संबंध बनाने से पहले पार्टनर्स के बीच किया जाने वाला वो काम होता है जो दोनों को सेक्स के लिए शारीरिक और मानसिक रूप से तैयार करता है। फोर प्ले में बहुत सारी अलग अलग चीज़ें शामिल हो सकती हैं, जैसे किसिंग, ज़रूरतों को साझा करना, एक दूसरे के जननांगों को छूना, कामुक बातें करना। फोर प्ले का उद्देश्य यौन उत्तेजना को विशेष रूप से महिलाओं के लिए बढ़ाना है। इससे उनकी योनि में लुब्रिकेशन बढ़ जाता है और शरीर को संभोग करने के लिए तैयार करने में मदद मिलती है। मदद करना है। इतना आ, तुम्हें नहीं लगता कि ये सब समय बर्बाद करना हुआ? घूम फिर कर आना तो मुद्दे पर ही घूम फिर कर आना तो मुद्दे पर ही है। तो सीधा संभोग करो और खत्म करो। इससे पहले इतना समय व्यर्थ करना और आजकल की भाग दौड़ भरी जिंदगी में किसके पास इतना समय है? इस किताब में लिखी गई है तो जरूर इसका कोई मतलब होगा भी। तो कहने का मतलब यह है कि हम कोई चीज स्वाद लेकर खाते हैं और कोई चीज बस फटाफट खा लेते हैं। दोनों में अंतर होता है, है ना? और कामसूत्र लिखा ही काम में आनंद देने के लिए गया है। मैं आगे बढ़ता हूं। देखे तो इसको करते कैसे हैं और वो इसमें इस तरीके का और वो इसमें किस तरीके का आनंद प्राप्त हो सकता है। इसमें तुम्हारे सवालों के जवाब भी मिल जाएंगे और उसको करने के लिए खासकर समय निकालने की जरूरत है या चलते फिरते भी किया जा सकता है। अब तो मुझे पूरे तरीके से तुम पर शक हो रहा है। तुम ये जो कुंवारे बनने का दिखावा करते हो, वाकई में तुम हो या बहुत कुछ कांड करके बैठे हो? बहुत बुरा मजाक था। मुझे तो बिल्कुल हंसी नहीं आई। मुझे तो बिल्कुल हंसी नहीं आई इसमें। इसे मैं एक विषय के तौर पर देख रहा हूं और कुछ नहीं। हो सकता है भविष्य में काम भी आ जाए। भविष्य की तैयारी अभी से करते हो? होशियार तो सच में तुम बहुत हो। चलो आगे पढ़ो, तुम्हारे साथ साथ मैं भी जरा तैयारी कर लूं। यदि आप बिना फोर प्ले के सेक्स कर रहे हैं तो आपकी बॉडी अच्छे से स्टिमुलेट नहीं हो पाएगी, जिसकी वजह से लुब्रिकेशन की कमी हो सकती है और आपको सेक्स के दौरान दर्द भी हो सकता है। ये दर्द सेक्स के दौरान या बाद में दर्द होना सामान्य नहीं है। महिलाओं के लिए फोर प्ले वास्तव में सेक्स को और अधिक आनंददायक बना सकता है। जब एक महिला का शरीर उत्तेजित हो जाता है तो योनि की मांसपेशियां गर्भाशय को थोड़ा ऊपर खींचती है, जिससे योनि में अधिक जगह बन जाती है। इस प्रक्रिया को योनि टेंटिंग कहा जाता है, जो अधिक स्थान बनाती है, जिससे सेक्स अधिक आनंददायक हो जाता है। अगर ऐसा नहीं होता है तो सेक्स एक महिला के लिए असुविधाजनक हो सकता है। बहुत से लोगों को ये समय बर्बाद करना लगता है, लेकिन आजकल हर कुछ फटाफट हो रहा है।
खाने सोने से लेकर फटाफट शादी और रिश्ते निभाने तक सब कुछ जल्दी जल्दी हो रहा है। भाग दौड़ भरी जिंदगी का असर अब सेक्स पर भी पड़ने लगा है। इसके आजकल, इसे आजकल क्विकीज कहा जाता है। इसमें दंपत्ति सेक्स भी फटाफट निपटा लेते हैं। इसमें दंपत्ति सेक्स भी फटाफट निपटा लेते हैं। क्विकीज के पास निश्चित रूप से अपना समय और स्थान होता है, लेकिन जो थोड़े लगातार फोर प्ले को नजरअंदाज छोड़ते हैं, वे एक रोमांस के लिए भावनात्मक और शारीरिक रूप से गर्म होने का एक शानदार तरीका भी त्याग रहे हैं। अच्छे सेक्स के लिए फोर प्ले महत्वपूर्ण है। हाँ, अब समझ में आया ना। और एक ही बार खाने में क्या फर्क है स्वाद का। धीरे धीरे आगे बढ़ने में आनंद की ज्यादा प्राप्ति होती है। क्यों, मैं भी तुम्हारी तरह समझदारी की बात कर रहा हूं या नहीं? मैं भी अब इस विषय में भीतर तक घुस रहा हूं। वैसे इस विषय में तुम हमेशा से भीतर तक ही घुसे हुए हो। ये कहो कि ज्ञान की प्राप्ति तुम्हें अब हो रही है, वरना ये तो तुम्हारा हमेशा से पसंदीदा विषय रहा है। और गुरुजी का इस विषय को पढ़ाना तुम्हारे लिए किसी खजाने से कम थोड़ी है। तुम रहने दो, मैं खुद ही पढ़ लूंगा आगे। तुम रहने दो, मैं खुद ही पढ़ लूंगा आगे, वरना फिर तुम कुछ गलत ही मतलब निकालोगे। अरे बुरा क्यों मान रहे हो, मजाक कर रहा हूं। वैसे भी ये आखिरी पन्ना है, इसमें लिखा है कि फोर प्ले के क्या-क्या तरीके हो सकते हैं। बहुत से लोग सोचते हैं कि फोर प्ले का महत्व कुछ ही चीजें हैं, लेकिन अब इस दकियानूसी विचार से बाहर आने का समय आ गया है। फोर प्ले का मतलब बहुत सारी अलग-अलग चीजें भी हो सकता है। अपने चुम्बन, स्पर्श और कुतरने से आप दोनों को ये सीख सकते हैं कि फोर प्ले कितना आकर्षक हो सकता है और फिर इसे सेक्स की ओर ले जाने दें। सबसे पहले और सबसे महत्वपूर्ण है कि आपका फोर प्ले हमेशा कमरे में शुरू नहीं होना चाहिए या आपके घर के किसी भी कमरे में धीमे अंतरंग चुम्बन और एक दूसरे को छूने से शुरू हो सकता है, या फिर आप रसोई में काम करती अपनी साथी को कामुक ढंग से छूकर उन्हें किस करके फोर प्ले की शुरुआत कर सकती हैं, जिससे बिस्तर पर शानदार पूर्ण सेक्स हो सके। बहुत सामान्य चीजें भी हो सकती हैं फोर प्ले। कुछ बहुत सी सामान्य चीजें जैसे हाथ में हाथ पकड़ना, उंगलियों के बीच में रगड़ना जैसी सामान्य चीजें भी फोर प्ले हो सकती हैं। बस उस कामुक पल को पकड़ना आना चाहिए। आपके साथी से आप कामुक बात करते करते उसके हाथ को पकड़ें, उसके होठों को छुएं। यह बहुत अच्छे फोर प्ले का काम करती है। करीब आए एक दूसरे को छूने और पकड़ने के अलग-अलग तरीके आजमाएं, जैसे एक साथ नाचना या एक साथ नहाना। तेल से एक दूसरे की पीठ, पैर या पूरे शरीर की मालिश करें। स्वादिष्ट व्यंजन डालें और इसे चाटने में अपना समय लें। एक दूसरे को स्पर्श करें, अपने साथी के चेहरे को सहलाएं, अपनी उंगलियों को बालों में फेरें और धीरे से बाहों, पेट और जांघों के अंदरूनी हिस्सों को गुदगुदी करें। अगर अभी के समय के हिसाब से सोचें तो आज के समय में स्त्रियों की दशा पुरुषों के मुकाबले बहुत अच्छी नहीं है और स्त्रियों की महत्व को बाकी दूसरी चीजों में देखें तो उसे तो यही समझ में आता है कि शा-, कि शारीरिक संबंध के मामले में भी स्त्रियों के विचार को कोई महत्व नहीं दिया जाता होगा। तो अगर अभी के समय की स्त्री जो पढ़ी लिखी है, जो आत्मनिर्भर है, तब उनकी ये दशा है, तो प्राचीन समय में उनकी दशा के बारे में तो सोचा समझा ही जा सकता है कि कितनी खराब रही होगी। बाकी मामलों में स्त्रियों की दशा और शारीरिक संबंध के मामले में उनकी दशा की दोनों अलग-अलग चीज है। और किताब में अगर स्त्रियों के पक्ष को रखकर लिखा गया है तो सही बात है कि स्त्रियों के बारे में भी सोचा जाता होगा और उनके आनंद की भी परवाह की जाती होगी। लेकिन ये हम दोनों आपस में बात करके नहीं समझ सकते। और आगे देखते हैं, क्योंकि गुरुजी ने कहा था कामसूत्र के दूसरे अध्याय में स्त्रियों के बारे में बातें लिखी गई हैं, उसके आधार पर इसमें क्या है देखते हैं। ये देखो, यहां पर लिखा हुआ है प्राचीन समय में स्त्रियों की महत्व, उनकी स्थिति। आज स्त्रियां भी खुलकर अपने पार्टनर से अपनी यौन इच्छा के बारे में बात कर सकती हैं, अपनी इच्छा अनुसार सेक्स कर सकती हैं, अपनी पसंद नापसंद के बारे में बता सकती हैं। और तो और पुरुष भी अब महिलाओं की इच्छा का सम्मान करने लगे हैं। आइए डालते हैं एक नजर सेक्स को लेकर वर्तमान समय में स्त्रियों की स्थिति पर। वात्स्यायन की पुस्तक कामसूत्र में स्त्री पुरुष के शारीरिक संबंधों के बारे में विस्तार से और खुलकर लिखा गया है। हालांकि उस युग में स्त्री को एक भोग्या की तरह समझा जाता था, बिस्तर पर उसकी स्थिति एक वस्तु से अधिक कुछ नहीं थी। लेकिन आज का युग और समय दोनों अलग हैं। कामसूत्र के अनुसार पुरुषों को कुंवारी और विवाहित महिलाओं से यौन संबंध बनाने की छूट है, लेकिन यौन संबंध के मामले में स्त्री को कोई अधिकार प्रदान नहीं करता। उस युग में महिलाओं को पुरुषों की संपत्ति समझा जाता था। संपत्तियों का अपना कोई अधिकार नहीं होता, जबकि उन पर संपत्ति मालिकों का पूरा अधिकार होता है। दुख की बात है कि एक स्त्री को संपत्ति की तरह देखा जाता था और हद तो ये हो गई कि कोई पुरुष किसी के भी साथ संबंध बना सकता था, लेकिन स्त्रियों को कोई अधिकार ही नहीं प्राप्त था। इतना ही नहीं, अभी तो आगे सुनो, पराई महिला या पुरुष के साथ संबंध बनाने को लेकर भी कामसूत्र में बहुत सी चीजें हैं। असल में वात्स्यायन अपनी पूरी किताब में दूसरी महिलाओं के साथ संबंध बनाने के कई तरीके बताते हैं। वो ऐसे सैकड़ों दांव पेंच बताते हैं जिसके द्वारा कोई आदमी किसी और की पत्नी के साथ संबंध बना सकता है। हद हो गई, अगर इतनी सारे नियम कानून थे औरतों के लिए तो फिर इस किताब के अध्याय में स्त्रियों के बारे में इतना कुछ जो लिखा है वो क्या है? हमें उसे पूरा पढ़ना होगा, तभी समझ में आएगा। सिर्फ ये ज्ञान लेने से कि एक अध्याय है स्त्रियों के लिए, इससे कुछ पता नहीं चलेगा। यह अध्याय स्त्री पुरुष के सहायकों के कर्तव्यों के बारे में बताता है और नायिकाओं को उनके काम के हिसाब से बांटता है।
आचार्य के अनुसार नायिकाएं तीन प्रकार की होती हैं, कन्या, पुनर्विवाहिता और वैश्या। इन तीन प्रकारों में अनेक उपप्रकार हैं, जैसे कि कन्या के दो प्रकार हैं, पुत्रदा और सुखदा, यानी पुत्र देने वाली और सुख देने वाली। आचार्य वात्सायन का मत है कि बच्चे पैदा करने के उद्देश्य से सेक्स सिर्फ अपनी ही जाति या धर्म वर्ण की लड़की के साथ किया जाना चाहिए, क्योंकि उसी से उत्तम संतान की प्राप्ति होती है। जबकि अगर बात सिर्फ यौन सुख प्राप्त करने की हो तो उसके लिए इस तरह की कोई नियम कानून नहीं है। वैश्याओं को सिर्फ भोग विलास की नायकों की श्रेणी में रखा है। सिर्फ शारीरिक संबंध के उपयोग में आने वाली इन नायिका के साथ वात्सायन ने न तो इनके साथ सहवास का समर्थन किया है और न ही इसका निषेध किया है। उन्होंने इन्हें असाधारण स्त्री मानते हुए समाज में इनकी उपयोगिता और महत्व को स्वीकार किया है। इन पर वैश्विक नाम के स्वतंत्र अधिकरण की रचना की है। गुणों के आधार पर नायिका भेद के इस क्रम को आगे बढ़ाते हुए कामसूत्र स्वीकिया, परकिया और सामान्य नायिकाओं को उनकी प्रवृत्ति और विशेषता के अनुसार अलग-अलग वर्गों में बांटता है। अंत में हम पाते हैं कि नायिकाओं के कुल तीन सौ चौरासी भेद होते हैं। आचार्य इस अध्याय में विस्तार से बताते हैं कि किन परिस्थितियों में किस प्रकार की नायिका के साथ शारीरिक संबंध बनाना धर्म विरुद्ध नहीं माना जाता। लेकिन इसके साथ ही पुरुषों के भी प्रकार बताए गए हैं। स्त्रियां किस तरह से पौधों के साथ किस परिस्थिति में शारीरिक संबंध बना सकती हैं, जो गलत नहीं माना जा सकता है। क्या कर रहे हो तुम दोनों? संभाल कर। तुम अपनी जिज्ञासा को शांत करने इस किताब को पढ़ने आए, अच्छी बात है, लेकिन ये मात्र किताब नहीं है, धरोहर है, इसका ध्यान रखो। गुरुजी, हम मानते हैं कि इस किताब में बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो इंसान की जिंदगी के लिए जरूरी है, लेकिन ये धरोहर किस तरह से हो सकती है? जैसे अन्य ग्रंथ धरोहर हैं, उसी तरीके से ये भी एक ग्रंथ है और ये भी एक विरासत है। काम और काम से जुड़ी चीजें विरासत कैसे हो सकती हैं गुरुजी? यही तो दुर्भाग्य है कि इंसान अपने सुविधा के हिसाब से चीजों को मान्यता देता है या मान्यता छीनता है। अभी के समय में लोगों में इतना ढोंग हो गया है कि काम जो हर किसी के जीवन का हिस्सा है उसे मानने से भी इनकार करते हैं, लेकिन करते सभी हैं, और इसलिए सिर्फ इसी व्यवहार की वजह से इस किताब को धरोहर की मान्यता देने में उन्हें शर्म आती है। किताब को हमने पढ़ा है गुरु, और जितना पढ़ा है उससे इतना तो हमें समझ में आया है कि ये वात्सायन की लिखी हुई किताब का प्रतिरूप नहीं है। इसमें बहुत कुछ बदला गया है। समय के साथ साथ इसमें भाषा, शब्द और बाकी की चीजों को भी बदला गया है। तो ये वो धरोहर कैसे हो सकता है? ये तो पुराने को धीरे धीरे बदलकर नए तरीकों से लिखा जा रहा है। विश्व की सभी प्राचीन सभ्यताओं की तरह हमारी सभ्यता और इतिहास में बहुत कुछ ऐसा है जिसे संजोने, पुनर्जीवित करने और जिस पर गर्व करने की जरूरत है। वक्त के साथ बहुत कुछ बदलता है, पुराना हो जाता है, नया जन्म लेता है। पुराना टूटता है और उसके टूटने से नए निर्माण की प्रक्रिया शुरू होती है।
लेकिन ज़रूरी नहीं कि नए निर्माण की प्रक्रिया में पुराना सब कुछ नष्ट ही कर दिया जाए। पुराने में बहुत कुछ ऐसा है जिसे हमें बहुत गौरव और मोहब्बत से संजो कर रखना चाहिए, जैसे कि ये किताब कामसूत्र, जो 400 ईसा पूर्व में लिखी गई थी और जो पूरी दुनिया में अपनी तरह की अनूठी किताब है। इतिहास के पन्ने पलट कर देखिए कि 400 ईसा पूर्व में जब भारत की धरती पर कामसूत्र जैसी किताब लिखी जा रही थी, दुनिया के और हिस्सों में क्या हो रहा था? यूरोपीय नवजागरण की शुरुआत भी नहीं हुई थी। यूरोप के देश आपस में युद्ध करने में व्यस्त थे। कोलंबस ने अमेरिका की खोज नहीं की थी। इंग्लैंड एडल्टरी के आरोपों में अपनी ही रानी का सिर कलम कर रहा था और सेक्स को लेकर दुनिया के अधिकांश देशों में कठोर नैतिकवादी कानून थे। अगर यूँ कहूँ कि जब पूरी दुनिया अंधेरे में जी रही थी, भारत में वात्स्यायन नाम के एक दार्शनिक प्रेम और यौन रिश्तों पर संस्कृत में एक ऐसी किताब लिख रहे थे जो आज भी दुनिया का प्राचीनतम सेक्सुअल टेक्स्ट है। इतिहासकारों ने काफी खोज कर ली, लेकिन ऐसी दूसरी किताब संसार की और किसी सभ्यता में लिखी नहीं मिलती। इतिहासकारों ने जापान में इस तरह के कुछ टेक्स्ट खोजे हैं, लेकिन कामसूत्र की तरह जीवन, प्रेम, यौन सुख को समझने और समझाने, प्रेम और आनंद तक ले जाने वाली कोई दूसरी वाली किताब नहीं है। वो एक तरह का खुली सेक्स टेक्स्ट है। वो एक तरह का खुली सेक्स टेक्स्ट है जो किताब मिली भी प्राचीन जापान में राजा के नीचे आनंद की वस्तु थी। लेकिन गुरुजी, जैसे बाकी के ग्रंथों में जो कुछ भी लिखा गया है उसका कोई ना कोई प्रत्यक्ष प्रमाण दिखता है, फिर चाहे वो रामायण काल की कोई वस्तु हो, महाभारत काल की कोई वस्तु हो, या इसी तरह की कोई और वस्तु जो ये प्रमाणित कर सके कि कामसूत्र वास्तव में धरोहर है और उसके मानने वाले और खुले तौर पर उसे मान्यता प्राप्त थी। प्रमाण है, खजुराहो में वे सभी मैथुनी मूर्तियाँ अंकित की गई हैं जो प्राचीन काल का मानव उन्मुक्त होकर करता था, जिसे न ईश्वर का और न धर्मों की नैतिकता का डर था। हालाँकि रख रखाव के अभाव में एक ओर जहाँ ये मूर्तियाँ जहाँ नष्ट हो रही हैं, वहीं लगातार इन धरोहरों से मूर्तियों की चोरी होने की खबरें भी आती रहती हैं। अधिकतर धर्मों ने सेक्स का विरोध कर इसका तिरस्कार ही किया है, जिसके चलते इसे अनैतिक और धर्म विरुद्ध काम माना जाता है। धर्म, राज्य और समाज ने स्त्री और पुरुष के बीच के संपर्क को हर तरह से नियंत्रित और सीमित करने के अधिकतर प्रयास किए। इसके पीछे कई कारण थे। इस प्रतिबंध के कारण ही लोग इस पर चर्चा करने और इस पर किसी भी प्रकार की सामग्री पढ़ने, देखने आदि से कतराते हैं, लेकिन दूसरों से छिपकर सभी ये कुकृत करते हैं। लेकिन दूसरों से छिपकर सभी ये कुकृत करते हैं।
सेक्स ना तो रहस्यपूर्ण है और ना ही पशुवृत्ति। सेक्स ना तो पाप से जुड़ा है और ना ही पुण्य से। ये एक सामान्य कृत्य है, लेकिन इस पर प्रतिबंध के कारण ये समाज के केंद्र में आ गया है। पशुओं में सेक्स प्रवृत्ति सहज और सामान्य होती है, जबकि मानव ने इसे सिर पर चढ़ा रखा है। मांस, मदिरा और मैथुन में कोई दोष नहीं है। दोष है आदमी के स्वभाव और अतृप्ति में। काम सुख एक स्वाभाविक जरूरत है, लेकिन मनुष्य ने उसे अस्वाभाविक बना दिया है। हमें माफ कीजिए गुरुजी, हम इन बातों की गहराई को समझ नहीं पाए। लेकिन एक सवाल अभी भी है कि आपके कहने के हिसाब से खजुराहो कामसूत्र का प्रत्यक्ष प्रमाण है और उसके समर्थकों को भी दर्शाता है कि किसी समय में इसके समर्थक रहे होंगे, लेकिन अभी के समय में तो लोग खजुराहो में मंदिर के तौर पर देखते हैं जिसमें देवी देवता स्थापित हैं। <laughs> खजुराहो में देवी देवताओं के मंदिर हैं, लेकिन इन्हें सबसे ज्यादा जाना जाता है कामसूत्र पर आधारित विभिन्न मुद्राओं में मैथुनरत मूर्तियों के लिए। हालांकि खजुराहो के मंदिर अकेले ऐसे मंदिर नहीं, भारत में ऐसे और भी मंदिर हैं जिनमें कामसूत्र से प्रेरित रतिरत मूर्तियां हैं। खजुराहो के बारे में सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि काम कला के आसनों में दर्शाए गए स्त्री पुरुषों के चेहरे पर एक अलौकिक और दैवी दैवी आनंद की आभा झलकती है। इसमें जरा भी अश्लीलता या भुंडेपन का आभास नहीं होता। ये मंदिर और इनका मूर्ति शिल्प भारतीय स्थापत्य और कला की अमूल्य धरोहर हैं। इन मंदिरों की इस भव्यता, सुंदरता और प्राचीनता को देखते हुए ही इन्हें विश्व धरोहर में शामिल किया गया है। अब उम्मीद है कि तुम लोगों के मन में कामसूत्र को लेकर हर तरह से शंका दूर हो गई होगी और अब इसे धरोहर समझने में और इसका योगदान समझने में तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होगी और न ही कोई परेशानी आएगी। गुरुजी, अब हमारे मन में इस किताब को लेकर या इस विषय को लेकर कोई भी गलत बात नहीं है। अब हम इस विषय को भी उसी तरह से पढ़ेंगे जैसे बाकी का विषय। मैं मानता हूं अभी हम इस किताब को पढ़ने आए थे और, और हमारे मन में जो भी उत्सुकता थी वो किसी और वजह से थी। हम काम और इन विषयों को लेकर इतने उत्सुक थे कि हम अपने आप को रोक नहीं पाए। लेकिन आप हमारे मन में जो भी उत्सुकता है वो सिर्फ एक सामान्य विषय के तौर पर है। बड़े चालाक हो, मुझे तो बहुत ज्ञान दे रहे थे कि तुम कामसूत्र को सिर्फ एक विषय के तौर पर देखते हो और मैं किसी और इरादा से इस किताब को पढ़ना चाहता हूं। लेकिन आ गए ना मुद्दे पर। आखिर तुम भी अब तक कामसूत्र को मजे लेने के लिए ही देख रहे थे और पढ़ रहे थे, है ना?